Hello and welcome to the IYF education. So guys, आज हम बात करने वाले हैं NIOS अप्रैल 2020 के जो स्टूडेंट्स हैं उनका जो रिज़ल्ट आया, जिसमें से 75% बच्चों को पास कर दिया गया, परंतु 25% बच्चों को दोबारा फेल कर दिया गया। या तो उनको फेल कर दिया गया या तो उनके एस वाई सी या एस वाई सी टी करके आ गया, उनके रिज़ल्ट में उनको पूरी तरीके से पास नहीं किया गया। उनके लिए जैसे कि हमने पीछे पीछे पिटिशन्स डाले थे जैसे कि उनको पास किया जाए, उसके बाद फिर NIOS ने OBE एग्जामिनेशन के लिए बच्चों को बोला कि OBE एग्जामिनेशन आप अगर दे सकते हो, अगर आपके मार्क्स कम हैं या आपको मार्क्स अपग्रेड करने हैं या आपको फेल कर दिया गया है NIOS की तरफ से, तो आप OBE एग्जामिनेशन दे सकते हो। सो इसीलिए OBE एग्जामिनेशन के लिए जो फॉर्म्स निकाले गए उसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। अब बात होती है कि जो रीएवैल्यूएशन एग्ज़ाम है, OBE एग्जामिनेशन है, उन्होंने ये तो बोल दिया कि अप्लाई कर दो इवेल्यूएशन के लिए, रीएवैल्यूएशन के लिए, परंतु उन्होंने ये नहीं बताया है कि एग्जामिनेशन कब होगा, एग्जामिनेशन की डेट शीट क्या होगी, एग्जामिनेशन कहाँ होगा, कुछ भी नहीं बताया। सिर्फ इतना बोला है कि अगर आपके मार्क्स कम हैं या फेल हैं तो OBE एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई कर दो। इतने से बात नहीं बनेगी ना, इतने से बात कैसे बन सकती है? ये भी तो बताया जाए कि एग्जामिनेशन कब होगा, कहाँ होगा, पूरी इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। तो इसीलिए जो NIOS को हमने पिटिशंस डाली थी, बाकी बच्चों ने सपोर्ट किया था, उसके बाद फिर NIOS ने बोला कि 15 सितंबर 2020 को पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी, जिसके तहत आपका OBE एग्जामिनेशन कब होगा, कैसे होगा, सब कुछ बताया जाएगा। उसके बाद बात आती है जो एडमिशन लेना चाहते हैं बच्चे, ट्वेल्थ जो पास आउट है NIOS से और कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, ड्यू के एडमिशन तो क्लोज हो चुके हैं रेगुलर वाले, अब वो एडमिशन कहाँ लेंगे, SOL में या इग्नू में, तो उसके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। अब बात आती है On-Demand Examination की। तो ऑन डिमांड वाले एग्जामिनेशन वाले बच्चों की कोई भी बात नहीं करता, बहुत दुख होता है ये सुन के। ऑन डिमांड वाले बच्चे भी सिमिलर ही होते हैं जैसे नॉर्मल स्टूडेंट्स होते हैं, तो उनके बारे में कोई क्यों नहीं बात की जाती, उनका एग्जामिनेशन कब होगा, कैसे होगा, उनके बारे में तो बात किया जाए। सो ऑन डिमांड वाले बच्चों के लिए भी आ, कोशिश है जल्द से जल्द इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके उनको तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जाए उसके, और फिर उसके बाद वो लोग अपनी प्रिपरेशन कर पाएँ। अब बात आती है October Exam की। जो अक्टूबर वाले बच्चे हैं उनको क्या करना है, जैसे कि आप सबको पता है अभी October Exam वाले बच्चों की एग्ज़ाम फ़ीस सबमिट नहीं हो रही है और अभी तक उनका प्रैक्टिकल स्टार्ट हो जाता है, पर अभी भी उनका एग्जामिनेशन फ़ीस सबमिट नहीं हो रहा। सो कैसे क्या होगा इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा है NIOS अभी। सो NIOS की तरफ से अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आई है जो मैं आप लोगों तक पहुंचाना चाहता हूं। 15 सितंबर को October Exam और अप्रैल स्टूडेंट्स के री एवोल्यूशन एग्ज़ाम्स के लिए नोटिफिकेशन आने वाला है। आप लोग अगर अभी भी October Exam वाले या अप्रैल रीएवोल्यूशन वाले बच्चे पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़ पढ़ाई शुरू कर दीजिए, क्योंकि NIOS ने बोल दिया है, जैसे कि NEET और JEE वाले बच्चों का एग्ज़ाम होने वाला है, हो रहा है, वैसे ही आप लोगों का एग्ज़ाम भी होगा ऑफलाइन, जैसे डिस्टेंस मेंटेन करके या जैसे भी उनके गाइडलाइंस हैं उसको फॉलो करते हुए एग्ज़ाम होंगे। सो अगर अभी भी आप लोग डाउट में हैं कि आपको जस्ट पास कर दिया जाएगा, जैसे अप्रैल वाले बच्चों को कर दिया है, 75% बच्चे उसमें पास किए गए, वैसे आपको कर दिया जाएगा, तो इस डाउट में ना रहें, प्लीज़ अपनी पढ़ाई शुरू कर दें। कल से IYF education के YouTube चैनल पर आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की क्लासेस चालू होने वाली हैं। कल से जल्दी जल्दी जैसे जैसे आपको पढ़ाया जाए वैसे वैसे आप पढ़ना शुरू कर दें, और हम उतना ही पढ़ाएंगे जितना जितना पढ़ने से आप पास हो जाएं। हम पहले important चैप्टर्स, important question answers आपको पढ़ाएंगे, जिससे कि आपको पढ़ाई करने में परेशानी ना हो। मुझे पता है कितनी तकलीफ़ होती है NIOS वाले बच्चों को पढ़ने में, क्योंकि उनको गाइड करने वाला कोई नहीं होता, बहुत परेशानी होती है। तो इसीलिए अगर अभी तक भी आपने हमारे IYF education के YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको जल्दी जल्दी नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके और स्टडीज़ को लेके। Thank you very much for watching us.